और दोस्तों कैसे है आप सभी तो आज के वीडियो में Lenovo Laptop को कैसे latest software update करें इसको अगर आप update नहीं करते हैं तो performance issues रहेगा, sound output ठीक से नहीं आएगा और graphics related issues हो या फिर slow हो रहा है, boot up times भी बहुत slow हो चुका है तो ये सारा चीज आपको दिखने लगेगा क्योंकि आपने model जो laptop का है उसके related specific software update नहीं किये बहुत लोगों को पता नहीं है, neglect कर जाते हैं, windows update के बारे में नहीं पता रहा हूं मैं वो तो automatically update होता रहेगा, internet है तो ये laptop specific model उसके लिए updates जो manufacturer ने दिये रहते हैं उसको update करना पड़ता है, 3 months या फिर 6 months के लिए, like once in a 6 months आप जरूर चक कीजिए website को जाके, मैं वहीं आपको इस वीडियो में complete information बताने वाला हूं तो अगर आप हमेरे चनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करने ना बुले वैसे लाइक और शेयर करके हमारे इस चनल को सपोर्ट कीजिए तो वहीं बहुत ही important है भी मैं आपको पताने वालों यहां पर देखे तो Google में आप जाके सर्च कीजिए तो आपको क्या करना है लेनोवो सपोर्ट करके सर्च करना है तो लेनोवो सपोर्ट वेबसाइट जाएंगे support.lenovo.com भी आप डिरेक्ली एंटर कर सकते है तो लेनोव पर क्लिक नहीं करेंगे PC support को क्लिक करना है आपको तो यहां से browse product करके है या फिर डायरेक्ली आप यहां पर model नमबर ऐसे टाइप कर सकते है लेट से की 15 ISK ऐसे model नमबर है तो देखे इंस्टेंटली 15 ISK के related downloads, how to user guidance, सारा चीज़ मिल जाएगा तो वैसे आपको पहले देखे काउंट साब का model नमबर है बहुत ही important है तो उसी के related अभी हम update करेंगे तो ऐसे चेक कर सकते हैं और दूसरा चीज़ जो है यहां detect product भी आप क्लिक कर सकते है अपने laptop पर है अगर तो detect product क्लिक करने से easily वो including serial number और आपका जो product model नमबर है वो चेक करके updates देगा यहां पर browse product करके यहां चाहते हैं यहां चाहते हैं यहां से आप अप्डेट चाहते हैं तो यहां से आप लैप टॉप को क्लिक कर सकते हैं तो select series है तो let's say की Lenovo idea pad 3 series हम लेंगे हां तो यहां से सब series वही model number है देखें एक 4G 14 Q 8C 05 से model number रहे का तो let's say की मैंने क्लिक किया तो यह idea pad 3 में इतने सारे model number है देखें तो let's say 1780 यह 05 को मैंने क्लिक किया है क्लिक करने के पाद थोड़ा बेट किजिए आप automatically वो laptop लेके इसके related जो भी software अपडेट से हां पर मिल जाएगा एंद आपका serial number अगर यहां पर एंटर करेंगे serial number भी आप laptop के पीछ है देख सकते हैं तो instantly वो बैरन्टी सजेस्ट करेगा एंद उसके साथ जो अपडेट्स आपको करना है वो भी सजेस्ट कर देगा अप्डेट्स करें पर क्लिक कर सकते हैं मैं सजेस्ट करूआ कि अपर जो अपर उपरेटिंग सिस्टम रन कर रहे हैं यहां फिल्टर कीजे या फिर डैरेकली आप लेट से देखिए आपर आडियो के रिलेटेट दो आपडेट्स दिये हैं यह तो विंडोस 11 के लिए 10 सब्टेंबर देखिए अगर आपने जून जुलाई में कभी लिया है लाटॉक तो 10 सब्टेंबर वाल अपडेट जो है वो आप मिस्कर रहे है तो आपने रखा नहीं होगा तो यहां से 54.5 अबिका इसको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड करें डबल क्लिक करके इंस्ट लेंगे लिए लेटेस्ट अपडेट एपार इंडोस लगें विंडोस 10 तो आपका अपरेटिंग सिस्टम जो चल रहा है उसके रिए ब्यूस के रिलेटेट भी है बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां को दर जाना है देखिए क्या होगा है अपडेट करने से कुछ नहीं हो पर अपडेट है तो इस चीज को आप ऐसे एरो पर क्लिक करना है डाउनलोड करके इंस्टाल कर देना है कैमरा के रिलेटेट भी लेटेस्ट अपडेट आया है तो इससे आपको साउंड क्वालिटी इंप्रूमेंट हो कैमरा पिक्चर क्वालिटी इंप्रूमेंट हो जरू आपको अपडेट करना है तो यहीं आपको करना है बहुत इंपोर्टेंट है आसे ट्रबल शूट और डाइगनाज भी हो जाएगा वारेंटी सर्वीस के रिलेटेट भी आप जान सकते हैं तो धेर सारे इंफोर्मेशन जो है पार्ट्स के रिलेटेट भी अगर आप सीरियल न में पताना कि कैसे आपका लैप्तॉप इंप्रूब हुआ है वीडियो हेल्प फुल रहा होगा आपको इस हीड़ लाइक बटन शेयर किजिए अपने फ्रेंट्स के साथ जो भी लिनोवा लैप्तॉप लिया है वैसे अप्डेट करना है उनको एंड एच्पी डल्या तूसर लेप्र भी में वीडियो पना दूंका दैट्स इंदिस वीडियो तो मिलता हूं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एवरीवन बाइबाए